पाइला का जो लार्वा है वो तो होता है बायलेटरली सिमेट्रिकल, बट डेवलपमेंट के टाइम पे उस बेचारे में ऐसा कुछ हो जाता है जिसकी वजह से वो अपनी सिमेट्री खो देता है। माउथ के अंदर एक फाइल लाइक रैस्पिंग ऑर्गन होता है जिसमें छोटे-छोटे टीथ होते हैं, ठीक है, इसे हम कहते हैं रेडुला। इनमें जो एंडोस्केलेटन है वो प्रेजेंट है और इसका ओरिजिन भी मीजोडर्मल है। अभी तक किसी का एंडोस्केलेटन मीजोडर्मल ओरिजिन में नहीं था। इनमें जो लार्वे होते हैं वो फ्री स्विमिंग होते हैं, वो घूम सकते हैं, तैर सकते हैं, वेयर जो अडल्ट होते हैं वो सिजाइल होते हैं।
Hello everyone and welcome back to RAFTAAR। और बेटा यहाँ हम पढ़ रहे हैं चैप्टर animal kingdom और आज मैं आपको पढ़ाऊंगी phylum Mollusca, Echinodermata and Hemichordata. तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हम बात करेंगे mollusca का। Mollusca का नाम mollusca क्यों है? सबसे पहले mollusca वर्ड आया है मॉलिस से। मॉलिस का मतलब होता है सॉफ्ट बॉडीड। तो ये जो एनिमल्स होते हैं इनकी बॉडी होती है सॉफ्ट। जैसे लार्जेस्ट फाइलम था आर्थ्रोपोडा, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है mollusca, तो it's the second largest phylum. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो भी जैसे आ, आपका आर्थ्रोपोडा लार्जेस्ट फाइलम था, तो मतलब उसमें बहुत सारे स्पीशीज़ थे। तो जो वो स्पीशीज़ थे वो क्यों ज़्यादा हैं? क्योंकि उन्होंने एवोल्यूशन में अपने आप को बहुत अच्छे से अडेप्ट किया है विद द सराउंडिंग, तो वो ऑलमोस्ट हर जगह पर ही पाए जाते हैं। वैसे ही ये भी ऑलमोस्ट हर जगह पर पाए जाते हैं, जैसे कि लैंड में भी एंड वाटर में भी, right. So they are both terrestrial as well as aquatic. Symmetry की बात करें बेटा, इनमें यूजुअली सिमेट्री होती है bilateral, but there are some forms जिनमें एसिमेट्रिकल होता है। Some forms they are asymmetrical, like Pila. क्या होता है, पाइला का जो लार्वा है वो तो होता है बायलेटरली सिमेट्रिकल, बट डेवलपमेंट के टाइम पे उस बेचारे में ऐसा कुछ हो जाता है जिसकी वजह से वो अपनी सिमेट्री खो देता है। तो यूजुअली सारे हैं बायलेटरली सिमेट्रिकल, बट पाइला है एसिमेट्रिकल। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको भी पता है, ऑर्गन सिस्टम है, अब सब में ऑर्गन सिस्टम आएगा। जर्म लेयर्स तीनों होंगी, सो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है और सिलोम भी इसमें प्रेजेंट है। और सिलोम कौन सी है? साइजोसिलोम, साइजोसिलोम। आगे बात करते हैं इसकी बॉडी की। अगर इसकी बॉडी की बात करें, इसकी बॉडी में सेगमेंटेशन नहीं होती, it is unsegmented, unsegmented. The body is divided into three parts, head, visceral hump and muscular foot. तो बेटा इसकी बॉडी कितने पार्ट में डिवाइडेड है? तीन, head, visceral hump and muscular foot. तो चलो इसको बना के देखते हैं। ये मान लो इसका हेड है, ये विजरल हम्प है और इधर छोटा सा फुट है, ठीक है। तो पहले हम लेबल करते हैं ताकि आपको थोड़ा आसान हो जाए। ये पोर्शन क्या हुआ? This is the head. ये इसका क्या हुआ बेटा? फुट हुआ, इसकी हेल्प से चलता है, मसल का है। और ये पूरा पोर्शन क्या हुआ? This is the visceral hump. Visceral hump के नाम से आपको पता चल गया होगा विजरा मतलब इसमें सारे विजरल ऑर्गन्स होंगे। तो यहाँ पर बेटा इसका होता है छोटा सा माउथ, और माउथ से आगे वही पूरा गट सिस्टम होता है और लास्ट में होती है एनस। यहाँ से आपको पता लगता है इसकी जो बॉडी है उसमें जो एलिमेंट्री कनाल है वो कंप्लीट है, क्योंकि इधर क्या है? Mouth, this is mouth, and इधर क्या है? Anus, right. माउथ के अंदर एक फाइल लाइक रैस्पिंग ऑर्गन होता है जिसमें छोटे-छोटे टीथ होते हैं, ठीक है। इसे हम कहते हैं रेड्यूला। क्या कहते हैं? रेड्यूला। इसके बारे में आगे लिखेंगे, अभी हम लेबल कर रहे हैं। इसके दांत जैसा स्ट्रक्चर है जो फूड को क्रश करने में हेल्प करेगा। अब यहाँ पर जो विजरल हम्प है इसके ऊपर एक इपिथीलियम है। इसके ऊपर क्या है? एक इपिथीलियम, एक लेयर, इसे हम कहते हैं मेंटल। क्या कहते हैं? मेंटल। तो इस तरह से ये मेंटल होती है, ठीक है। मेंटल और विजरल हम्प के बीच में एक स्पेस बन गई, इसे हम कहते हैं मेंटल कैविटी। क्या कहते हैं? मेंटल कैविटी, राइट। तो ये लेयर क्या हुई? मेंटल, और इस मेंटल और विजरल हम्प के बीच में जो स्पेस है उसे कहते हैं मेंटल कैविटी। मेंटल कैविटी के अंदर तो ऐसे छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं फेदर लाइक। कैसा होता है? फेदर लाइक स्ट्रक्चर। इसे हम कहते हैं टिनीडिया और गिल्स। क्या कहते हैं? टिनीडिया और गिल्स, टिनीडिया और गिल्स, ठीक है। तो मेंटल कैविटी किसके बीच में है? सबसे पहले विजरल हम्प एंड मेंटल के बीच में, ठीक है। मेंटल कैविटी के अंदर क्या होता है? टिनीडिया या फिर गिल्स है। हम कह सकते हैं ctenidia gills, they are present in mantle cavity. What is the function of this ctenidia और गिल्स? इसके बेटा दो फंक्शन है। गिल्स जैसे क्या करते हैं? रेस्पिरेशन, वो तो करेंगे ही करेंगे, साथ में they also helps in excretion. इसमें हेल्प करते हैं साथ ही साथ ये एक्सक्रीशन में भी। इनके ऊपर एक शेल होता है, आपने देखा होगा स्नेल के ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का, यस, तो इसके ऊपर एक कैलकेरियस शेल होता है। अब ये शेल कौन सिक्रीट करता है? Here comes a function of mantle. ये मेंटल एपिथेलियम के बहुत सारे फंक्शन है। एक ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है और दूसरा ये शेल भी सिक्रीट करती है। So what's the function of mantle? Protection and it secretes shell. ये शेल भी सिक्रीट करती है। शेल किसका बना बेटा? कैल्शियम कार्बोनेट का, तभी इसको हम क्या कहते हैं? Calcareous shell. Fine. तो ये था इसकी बॉडी के बारे में। और अगर कोई पूछे इसकी बॉडी कितने में डिवाइडेड है, आप बोलोगे head, visceral hump and muscular foot. आगे चलते हैं और बात करते हैं इसके सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में। इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है बेटा वो होता है ओपन टाइप। कौन सा? Open type. बट कुछ ऑर्गेनिज्म में इट इज क्लोज्ड। क्लोज्ड किसमें है? सिफेलोपोड्स में। What are cephalopods? ये इनकी एक क्लास है, class in which organism have head, in which organisms have head attach to feet. अभी जो हमने बनाया इसमें हेड अलग था, फिर विजरल हम था, फिर फुट था। जो सिफेलोपोडा क्लास है, सिफेलो मतलब हेड, पोडा मतलब फीट, तो इसमें जो ऑर्गेनिज्म है उनका जो सिर है वो सीधा पैर से अटैच है, लाइक दिस, ऑक्टोपस जैसे, ऐसे ही होता है उसमें। ये हेड हुआ और ये क्या हुआ, फुट हुआ। तो the class in which organisms head, organisms head is attach to foot, attach to, ठीक है। तो ये सिफेलोपोड्स में सर्कुलेटरी सिस्टम आपको क्लोज मिलेगा, बाकियों में हमेशा आपको ओपन मिलेगा, ठीक है। इनमें पिगमेंट भी होता है रेस्पिरेटरी, जिसका नाम है हीमोसायनिन। हीमोग्लोबिन लाल रंग देता है, साइनी, साइनिन, साइनो, साइनो मतलब ब्लू, तो ये कौन सा रंग देता है ब्लड को? ब्लू कलर देता है। डाइजेशन की बात करें, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, मतलब कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल है, इसमें माउथ और एनस प्रेजेंट है। माउथ के पास एक फाइल लाइक रास्पिंग ऑर्गन है, mouth have file like rasping organ, मतलब रैस्प करना मतलब फूड को काटने में हेल्प करेगा, राइट, विथ काइटिनस टीथ। क्या नाम है इसका? रेडुला। तो इसके पास रेडुला होता है जो फूड को क्रश करने में हेल्प करता है। फिर आते हैं बेटा रेस्पिरेशन में। रेस्पिरेशन की अगर बात करें तो इनके पास गिल्स होता है जो एक्वाटिक वाले होते हैं, वेयर एज जो लैंड वाले हैं उनके पास होता है पल्मोनरी सैक। क्या होता है? पल्मोनरी सैक। तो दोनों ही रेस्पिरेटरी ऑर्गन किसी न किसी में पाए जा सकते हैं, मतलब one of these, one of these can be present in different types of organism. Gills usually उनमें होती है जो ज़्यादातर पानी में रहते हैं, पानी के पास रहते हैं। एक्सक्रीशन की बात करें, जैसे कि हमने बात किया था एक्सक्रीशन में गिल्स या टिनीडिया तो हेल्प करते ही हैं।
इसके अलावा ऑर्गन ऑफ बोजिनस भी होता है इनमें एंड कीबर्स ऑर्गन। बस इनके आप नाम याद कर लीजिए, ज़्यादा डिटेल में करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो एक्सक्रीशन में तीन है, टीनीडिया या gills, organ of Bojanus and Keber's organ. ये क्या करते हैं, ये एक्सक्रीशन में हेल्प करेंगे। जैसे कीबर्स ऑर्गन के बारे में बता देती हूँ, ये इसके हार्ट के अराउंड होता है, तो ज़्यादा detail I think it's no need for you at this stage. जब बड़े हो जाओगे, अगर आपने कुछ इसमें करना है तो आप जान लोगे। नेक्स्ट रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। मोस्टली इसमें बेटा जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं they are unisexual. What are they? Unisexual. इसमें बाइसेक्सुअल फॉर्म्स भी मिलती हैं but mostly they are unisexual and they lay eggs. और जो ऑर्गेनिज्म अंडा देता है उसको हम कहते हैं ओवीपैरस। क्या कहते हैं? ये ओवीपैरस है, दे ले एग्स। डेवलपमेंट इनमें होगी इनडायरेक्ट, मतलब इनमें लार्वा होगा। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम वेलिगर लार्वा, ग्लोकीडियम लार्वा, ठीक है, ये लार्वे हैं। ऑलराइट, तो ये थे बेटा इसके बेसिक कैरेक्टर्स। अब बात करेंगे एग्जाम्पल्स की। पहला है पाइला। पहला एग्जाम्पल क्या है? पाइला, एप्पल स्नेल। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये तो आपने कॉमनली देखा भी होगा। इसके बाद आता है पिंकटेडा, जिसे हम कहते हैं पर्ल ऑयस्टर। फिर आता है सीपिया। सीपिया यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये ऑक्टोपस जैसा थोड़ा थोड़ा दिखता है, इसे कटल फिश कहते हैं। फिर आता है Loligo, this is Loligo which is squid. Octopus सबने देखा है। एप्लाइजे सी हेयर, ये ऐसा गलगला सा होता है सॉफ्ट बॉडी वाला, राइट। अब बेटा अगर आप देखोगे यहाँ पर इनके पास, अगर आप ये आपको अच्छे से डायग्राम दिख रहा है, इनके पास एक तो ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये क्या है? ये होती है इनकी आंखें, स्टॉक्ड आइज। क्या कहते हैं? स्टॉक्ड आइज, मतलब एक स्टॉक सी लगी होती है उसके ऊपर आंखें हैं, डंडी लगी है उसके ऊपर आंखें हैं। दूसरा इनके पास बेटा यहाँ पर ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं एंटीने जैसे, इनका नाम होता है टेंटिकल्स। क्या नाम होता है? Tentacles. And tentacles are their sensory organ. क्या है ये? Sensory organ. तो मैंने ये तभी नहीं बताया क्योंकि I wanted you to see the diagram so that आपको इजीली समझ में आ जाए। जैसे आप यहाँ पर भी देख सक रहे हो, देख रहे हो ना यहाँ पे, ये देखो, ये एक तो है इसकी स्टॉक डाइज, एक ये वाला स्ट्रक्चर भी दिख रहा है ना, ये इनके टेंटिकल्स हैं। और टेंटिकल्स क्या होते हैं बेटा? सेंसरी, ये भी टेंटिकल। ओके, तो ये था आपका पाइला बेटा, ये हुआ आपका पिंकटेडा। मैं नाम लिख देती हूँ ताकि आपको थोड़ा बाद में समझ में आ जाए, ठीक है। ये जो है आपका ये वाला, ये है सीपिया।
लॉलिगो। इनके ना कॉमन नेम जरूर याद करना, इनमें से ना एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा आता है। ये है ऑक्टोपस और ये है आपका एप्लाइजिया, ठीक है। So they do have sense organ. यहाँ से हमें क्या पता लग रहा है, they do have sense organs. Sense organ में बेटा क्या है इनके पास, एक तो आइस, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक है इनके पास आइस और दूसरा टेंटिकल्स। टेंटिकल्स और आइस दोनों ही कहाँ पर होते हैं, हेड के ऊपर होते हैं। इसके अलावा कईयों में ऑस्फरीडियम होता है। ऑस्फरीडियम एक सेंसरी सेल्स जैसा स्ट्रक्चर है, मतलब क्लस्टर ऑफ सेल्स जो केमिकल नेचर चेक करता है पानी की। मान लो ऑक्टोपस पानी में है, अब तुम आ रहे हो, ठीक है, तुम्हारी बॉडी से कुछ केमिकल्स रिलीज हो रहे हैं और every organism have it certain chemical, तो वो पानी में डिजॉल्व होंगे और वो डिजॉल्व केमिकल्स को पानी में से ऑक्टोपस पहले ही पहचान लेगा कि कोई खतरा आ रहा है। तो ऑस्फरीडियम का काम क्या है, to check chemical nature of water, to check chemical nature of water, ठीक है। चलो आगे नेक्स्ट बेटा और भी दो एग्जाम्पल है। डेंटेलियम, डेंटेलियम का नाम क्या है, टस्क शेल। अब एलिफेंट की टस्क होती है ना, ऐसी दिखती है उसकी टस्क, क्योंकि इसका शेल भी उसके टस्क जैसा है, इसीलिए इसका नाम टस्क शेल है। कीटोप्लूरा, इसका कॉमन नेम है काइटिन, ये ऐसा दिखता है। फाइन, तो ये थे बेटा इसके example. Example are very much important, बहुत अच्छे से याद करना क्योंकि it has a lot of example, तो एग्जामिनर ज़्यादा क्वेश्चन इसके एग्जाम्पल से ही डालता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये यहीं से आएगा, मैम ने बोला पढ़ना तो सारा है पर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए बेटा नेक्स्ट फाइलम शुरू करते हैं, दैट इज Echinodermata. तो देखते हैं बेटा Echinodermata. Echinodermata का नाम Echinodermata कैसे पड़ा? सबसे पहले डर्मा, डर्मा मतलब स्किन, डर्मा का मतलब स्किन, एकाइन का मतलब स्पाइन। तो ये स्पाइनी स्किन्ड ऑर्गेनिज्म है, इनकी जो स्किन है ना उसके ऊपर कांटे कांटे लगे हैं। अब ये ऑर्गेनिज्म को हमने अगर देखें लास्ट में क्यों रखा है, मैं बोल, मैं आपको बताती हूँ। ये जो ऑर्गेनिज्म है इसमें कुछ सिस्टम होते नहीं है, और दूसरा इसमें ये सिजाइल है, ज़्यादा चलते फिरते नहीं है। तो फिर इनको हमने पॉलीफेरा के पास क्यों नहीं रखा, इनको हमने कॉर्डेटा के पास क्यों रखा है? हमने कैसे क्लासिफिकेशन करी है? पॉलीफेरा सबसे कम डेवलप, कॉर्डेटा सबसे ज़्यादा। क्योंकि इनको इसलिए हमने कॉर्डेटा के पास रखा क्योंकि इसके पास कॉर्डेट्स के कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं, जैसे कि सिमिलैरिटीज हैं इसके कॉर्डेट के साथ।
Similarities with chordates. Now what are the similarities with chordates? सबसे पहले they are also deuterostomes. Deuterostome कौन थे? जिनमें डेवलपमेंट के टाइम पे एनस पहले बनती है। इनमें जो सिलोम है वो इंटेरोसिलोम है। इंटेरोसिलोम कौन सी थी? यूसिलोमेट की, ऐसे सिलोम जिसमें मीजोडर्म गट के पाउचेस की फॉर्म में बनता है। उसके बाद इनमें जो एंडोस्केलेटन है वो प्रेजेंट है और इसका ओरिजिन भी मीजोडर्मल है। अभी तक किसी का एंडोस्केलेटन मीजोडर्मल ओरिजिन में नहीं था, जैसे कि हमारा endoskeleton bone, bone connective tissue है और कनेक्टिव टिश्यू का ओरिजिन क्या होता है? मीजोडर्मल। तो इनमें भी एंडोस्केलेटन है, अभी तक किसी में नहीं आया था, सब में एक्सो ही था। mollusca में शेल था, बाहर प्रेजेंट था, एक्सोस्केलेटन था। इनमें क्या है बेटा? एंडोस्केलेटन। हैबिट एंड हैबिटेट की बात करते हैं। दीज ऑर्गेनिज्म सबसे पहले सिर्फ कहाँ पे मिलेंगे? सीज एंड ओशियंस में। They are exclusively marine. अभी तक हमने एक्सक्लूसिवली मरीन टीनोफोरा किया था, अब आ गया है ये। दूसरा, दे आर सिजाइल, एक ही जगह पर चिपक के बैठे रहते हैं, ज्यादा हिलते डुलते नहीं हैं। और इसमें कोई भी पैरासिटिक फॉर्म्स आपको नहीं मिलेंगी, पैरासाइट्स नहीं होंगे, no parasitic forms, no parasitic forms. Symmetry की बात करें तो इनके पास रेडियल सिमेट्री होती है, रेडियल में भी पेंटामेरस, मतलब more than one plane, but how many planes? Five plane में बॉडी कट करोगे तो दो इक्वल हाफ मिलेंगे। बायलेटरल में एक ही प्लेन होता है, रेडियल में बहुत सारे होते हैं। अगर हम बोल रहे हैं रेडियल में भी pentamerous, how many planes? Five planes. Germ layers triploblastic तीन है, सिलोम कौन सी है? प्रेजेंट है, यूसिलोमेट है, और उसमें भी कौन सी है बेटा? ऊपर लिखा एंटेरोसिलोम। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको भी पता है, ऑर्गन सिस्टम। चलिए अब इसकी बॉडी की बात करते हैं। जैसे कि हमने कहा इसकी बॉडी पे स्पाइंस हैं, they are spiny bodied animals और स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स, राइट। अगर आप इसकी स्किन देखोगे ना कभी, तो मान लो ये स्किन है, ठीक है, इस स्किन में बाहर की तरफ आपको क्या-क्या मिलेगा? एक तो बड़े-बड़े कांटे मिलेंगे जिन्हें हम एकाइन कहते हैं। इनके बाजू में पड़े होंगे छोटे-छोटे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स जिन्हें हम डर्मल ब्रैंकिए कहते हैं। क्या कहते हैं? डर्मल ब्रैंकिए। तो ये तो हुआ एकाइन, जहां पर भी वर्ड एकाइन आ जाए समझना स्पाइन है। और ये क्या है? डर्मल ब्रैंकिए। डर्मल ब्रैंकिए का काम होता है रेस्पिरेशन। क्या काम है? रेस्पिरेशन। इसका मेन काम रेस्पिरेशन है, पर ये कभी-कभी एक्सक्रीशन भी कर देता है, ऑल्सो एक्सक्रीशन।
राइट। इसके बाद इसकी जो स्किन है उसके नीचे अगर आप देखोगे, अगर इसकी स्किन जो है उसके नीचे आप देखोगे तो आपको नीचे की तरफ कैल्शियम कार्बोनेट की प्लेट्स दिखेंगी, just like this, right. So these are the plates of calcium carbonate. तो ये बताता है कि ये जो प्लेट्स हैं ये इसका एंडोस्केलेटन है, क्योंकि ये स्किन के नीचे है, ठीक है। ये इसकी स्किन है ना, तो स्किन के बीनीथ है ना ये इसका स्केलेटन। अगर ऊपर होता, बाहर होता तो वो एक्सो होता। अब स्किन के नीचे है, ये आउटसाइड है, ये अंदर की तरफ, right. So this is how we say they are spiny bodied organism. दूसरा बेटा, इसकी बॉडी में एक सिस्टम चलता है जिसे हम कहते हैं water vascular system. Water vascular system. जैसे पॉरीफेरा में हमने वाटर कैनाल सिस्टम या वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम किया था, इसके पास होता है water vascular system. Do not get confuse है। कई बच्चे जो बहुत फास्ट फास्ट क्वेश्चन रीड करते हैं ना, वो यही गलत करके आते हैं, वैस्कुलर और कैनाल को पढ़ते नहीं है, वैस्कुलर और कैनाल में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बेटा आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, राइट। ये जो वैस्कुलर सिस्टम है ये किस फॉर्म में होता है? इसमें जैसे मान लो ये ऑर्गेनिज्म है, ये स्टारफिश है, ठीक है, ये स्टारफिश है। स्टारफिश में ना एक ट्यूब्स का यहाँ पे नेटवर्क बनेगा लाइक this, fine. ये जो ट्यूब्स है इसमें क्या रन करेगा? वाटर रन करेगा। क्या रन करेगा? वाटर रन करेगा। और ये जो वाटर है, जब वाटर बॉडी में अंदर आता है, यहाँ से मान लो एक ट्यूब है, एक और ये ओपनिंग है, यहाँ से पानी अंदर आ रहा है और नीचे से बाहर जा रहा है, ये इनकी ओपनिंग नीचे है, ठीक है। तो ये वाटर अपने साथ क्या लेकर आ रहा है? फूड भी लेकर आ रहा है। तो इस वाटर वैस्कुलर सिस्टम का सबसे पहला फंक्शन हुआ, जब पानी आएगा तो वो फूड को कैप्चर करने में हेल्प करेगा। दूसरा, पानी आ रहा है तो ट्रांसपोर्ट का भी काम करेगा, पूरी बॉडी में घूम भी रहा है पानी, बाहर से भी आ रहा है, बाहर भी जाएगा और घूम भी रहा है, तो ये क्या करेगा? ट्रांसपोर्ट ऑफ वेस्ट, एक्सक्रीशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करेगा, रेस्पिरेशन में भी रोल प्ले करेगा। इसके अलावा ये जो पानी है, जब ये पानी बाहर जाता है तो प्रेशर से बाहर जाता है, इस प्रेशर से ऑर्गेनिज्म हिलता है। क्या करता है? हिलता है। तो इससे हम कहते हैं ये इसको लोकोमोशन में भी हेल्प करता है। इसमें हेल्प करता है लोकोमोशन में। मान लो पानी आया प्रेशर से, प्रेशर से बाहर गया, तो जब वो प्रेशर से बाहर जाएगा तो ऑर्गेनिज्म ऐसे उठेगा ना थोड़ा सा, राइट। अगर ये स्टारफिश है, ये स्टारफिश में यहाँ से पानी एंटर कर रहा है और यहाँ से निकल रहा है, तो जब पानी यहाँ से निकलेगा, ये धरती है, ये ज़मीन है जिसके ऊपर ये होते हैं, they are bottom dwellers. Bottom dwellers मतलब जो ज़मीन पे होते हैं, सिजाइल है तो ऑब्वियसली वो ज़मीन पे ही होगा।
तो जैसे ही पानी का प्रेशर आया तो ये ऐसे उठेगा ना थोड़ा सा, फिर पानी निकला, फिर थोड़ा सा उठा, तो इस इस तरह से ये इसको लोकोमोशन में भी हेल्प करता है। कुछ नहीं है वाटर वैस्कुलर सिस्टम, इसके अंदर बहुत सारी ट्यूब्स है, उसमें पानी घूम रहा है और बॉडी के बाहर जा रहा है। This is water vascular system. Fine. अगर आपने देखा होगा इसका स्ट्रक्चर वाटर वैस्कुलर का, तो यहाँ पे एक रिंग कैनाल होती है, रिंग कैनाल से फिर आगे रेडियल कैनाल्स निकलती हैं लाइक दिस, ठीक है। और फिर ये नीचे नीचे छोटे छोटे ट्यूब फीट में खुलती है लाइक दिस। और ये जो ट्यूब फीट होते हैं ये सक्शन में हेल्प करते हैं नीचे, ये हर एक में होते हैं लाइक दिस। फाइन, इधर से, और इधर एक कैनाल आती है स्टोन कैनाल, उसके ऊपर एक छन्नी सी होती है जिससे पानी एंटर करता है। तो ये हुआ बेटा आपका रेडियल कैनाल, ये हुई रिंग कैनाल। अगर स्ट्रक्चर आपको you are curious to know तो मैं बता रही हूँ, अब otherwise there is no so much need. Madreporite, ये एक छन्नी होती है सीव जिससे पानी एंटर करता है। ये स्टोन कैनाल है वाइट वाली जो आगे रिंग कैनाल में खुलती है। और ये क्या है, ट्यूब फीट, इसी से पानी बाहर जाता है। फाइन, तो ये था बेटा वाटर वास्कुलर सिस्टम और उसके फंक्शन, इसको ज़रूर याद रखना है। फाइन, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक्सक्रीशन की। ये एक ऐसा फाइलम है जिसमें एक्सक्रीटरी सिस्टम या एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं होता, नो एक्सक्रीटरी ऑर्गन और सिस्टम। बस वो वाटर वैस्कुलर सिस्टम से पानी जाएगा तो वेस्ट ले जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा डर्मल ब्रैंकिए भी हेल्प कर देते हैं एक्सक्रीशन में, जिनका मेजर फंक्शन रेस्पिरेशन होता है। सर्कुलेशन की बात करें, circulatory system is open type. इसमें इसकी सिलोम में एक सिस्टम चल रहा है बेटा, उसे कहते हैं हम हीमल एंड पेरीहीमल सिस्टम। मतलब ये एक रिंग का सिस्टम है, इसमें ना सिलोम के ही अंदर इसका जो ब्लड है घूमता रहता है, सिलोम के अंदर जो इसका बॉडी फ्लूइड है वो घूमता रहता है, उसको नाम क्या दे दिया, हीमल एंड पेरीहीमल सिस्टम। तो haemal and perihaemal system are present, haemal and perihaemal system of coelomic origin are present, are present, ठीक है। अदरवाइज क्या है इसका सिस्टम ओपन टाइप ही है। डाइजेशन की बात करें बेटा, अगर इसके, अगर इसके डाइजेशन की बात करें, डाइजेस्टिव सिस्टम इसके पास क्या है, it has complete digestive system. Mouth इसका वेंट्रल साइड पे होता है, एनस इसकी डोर्सल साइड पे। Complete alimentary canal.
Mouth is present on ventral side, whereas anus is present on dorsal side. ठीक है, इसको याद रखना, माउथ वेंट्रली प्रेजेंट है और एनस डॉर्सली। इसका जो ज़मीन पे बॉडी लगी होती है वो वेंट्रल होती है, जो बाहर ऊपर होती है वो डॉर्सल होती है। किसी भी ऑर्गेनिज्म की बात कर लो, जो भी उसकी डॉर्सल या वेंट्रल साइड होती है वो इसी पे ही डिपेंड करती है। The one which faces downward, धरती को जो फेस करती है वो उसकी वेंट्रल होती है। हम भी पहले चार पाँव पे चलने वाले थे, राइट, अभी हम दो वाले हो गए हैं, तो हमारी भी बॉडी ऐसे नीचे लगेगी तो ये वाली साइड हमारी नीचे लगेगी, राइट। तो ये क्या हुआ, ये हमारी वेंट्रल साइड, पीछे वाली डॉर्सल साइड। रेस्पिरेशन की बात करें, रेस्पिरेशन के लिए some have gills, some have gills and dermal branchiae, right. तो डर्मल ब्रैंकिए एंड गिल्स दोनों रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। आगे बढ़ते हैं, रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। इसमें ऑर्गेनिज्म सब डाइशियस है, यूनिसेक्सुअल है, एक जनाना और दूसरा मर्दाना। क्योंकि ये पानी में है तो फर्टिलाइजेशन होगी बेटा एक्सटर्नल। कौन सी फर्टिलाइजेशन है इसमें? एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। डेवलपमेंट होगी इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। इसमें बहुत सारे लार्वे होते हैं, ठीक है। लार्वा का नाम क्या क्या है अभी मैं आपको बता देती हूँ क्या क्या लार्वे हैं। बिपिनेरिया, डोल्यूलेरिया, प्लूटियस, ये सब इसके लार्वे हैं। लार्वा की खास बात क्या है, इनमें जो लार्वे होते हैं वो फ्री स्विमिंग होते हैं, वो घूम सकते हैं, तैर सकते हैं, वेयरएज जो अडल्ट होते हैं वो सिजाइल होते हैं, ठीक है, और बॉटम ड्वेलर्स होते हैं। ऑल्सो जो इसका लार्वा है ये बायलेटरल सिमेट्री शो करता है। क्या शो करता है? Bilateral symmetry. और अडल्ट की बेटा सिमेट्री क्या होती है? अडल्ट की सिमेट्री क्या होती है? अडल्ट होते हैं इनमें रेडियली सिमेट्रिकल। फाइन, चलिए अब करते हैं इसके एग्जाम्पल्स। अब करते हैं एग्जाम्पल्स। पहला एग्जाम्पल है एस्टीरियास। एस्टीरियास इज स्टारफिश, ऊपर दिख रही है आपको, this is Asterias. Aster mean star, star जैसी दिखती है तो starfish. Echinus, Echinus is sea urchin, this is Echinus. इसको लोग खाते भी हैं। इनफैक्ट जो हमने स्क्विड करे थे ना, सीपिया लॉलीगो करे थे, लोग उनको भी खाते हैं यार। एकाइनस ये रहा सी अर्चिन, इसके अंदर का एक पार्ट खाते हैं। This is Antedon sea lily.
This is sea cucumber, क्योंकि ये क्यूक्यूम्बर की तरह दिखता है, खीरे की तरह, राइट right? इसे हम कुकुमेरिया कहते हैं, इसका साइंटिफिक नेम। और उसके बाद ये है ओफियोरा ब्रिटल स्टार, क्योंकि ये बहुत ब्रिटल है, ब्रिटल मतलब जो इजीली टूट जाए, ठीक है, तो इसलिए इसको हम कहते हैं ब्रिटल स्टार, है ये स्टार जैसा। ऑलराइट, ये था बेटा Echinodermata. आगे चलते हैं और बात करते हैं हेमिकॉर्डेटा की। तो अब बेटा शुरू करते हैं हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा का दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है स्टोमोकॉर्डेटा। स्टोमोकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा को सबसे पहले हेमिकॉर्डेटा नाम क्यों मिला? हाफ कॉर्डेट से। पहले माना जाता था ये कॉर्डेट्स हैं, कॉर्डेट्स वो होते हैं जिनमें नोटोकोड होती है, ठीक है। तो इनमें ना एक स्ट्रक्चर था जिसको कहते हैं स्टोमोकोड, तो वो नोटोकोड जैसी दिखती थी, तो उनको लगा कि ये नोटोकोड है, तो उसको हाँ एक सेपरेट सब फाइलम में रख दिया जो कॉर्डेट्स के अंदर था। बट बाद में पता लगा कि वो तो एक रूडिमेंट्री सा स्ट्रक्चर है, वो नोटोकोड है नहीं है, तो फिर इसको एज अ सेपरेट फाइलम रखा नॉन कॉर्डेट में। तो इसीलिए आज हम इसको किस में पढ़ रहे हैं बेटा? नॉन कॉर्डेट्स में पढ़ रहे हैं। तो स्टोमोकॉर्डेटा कहाँ से मिला? They have a rod like structure called stomochord, called stomochord. Earlier they were kept under, they were kept under what? They were kept under the chordates, but now they are a separate phylum in non-chordates. अब बात करेंगे बेटा इसका हैबिट एंड हैबिटेट, ये कहाँ पर मिलते हैं? They are exclusively marine. अब ये तीसरा फाइलम है दैट इज एक्सक्लूसिवली मरीन, ठीक है। ये जो जमीन होती है उसमें गड्ढा सा करके उसमें प्रेजेंट होते हैं, and they are not much sessile, मतलब they are not much motile, ये थोड़े सिजाइल ही होते हैं। सिमेट्री की बात करें तो इनकी सिमेट्री है bilateral. They show organ system level of organization. They are coelomate, इनमें भी एंटेरोसिलोम होती है, एंड they are triploblastic.
मतलब तीन जर्म लेयर्स हैं। बात करेंगे इनकी बॉडी की। इनकी बॉडी बेटा तीन पार्ट में डिवाइडेड है। इनकी जो बॉडी है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है। सबसे ऊपर वाला है प्रोबोसिस, फिर आता है छोटा पोर्शन इनका कॉलर, और फिर आता है the largest part which is trunk, like this. ठीक है, ट्रंक में आप इसके इधर गिल्स भी देख सकते हैं, इसमें ट्रंक में गिल्स भी दिखते हैं, gill slits like this, right. So this is proboscis, this is collar and this is trunk. Trunk में क्या होता है? Gill slits, gonads and hepatic caeca, जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं। फाइन, ये सारी चीजें ट्रंक में मिलती हैं। तो अगर आप देख पा रहे हो इसकी बॉडी कैसी है, एक वर्म जैसी है, जैसे हमने एस्केलमिन्थेस करे थे। तो the body is worm like. कैसी है बॉडी? एक वर्म की तरह, राइट। तो ये था बेटा इसकी बॉडी के बारे में। बॉडी अगर आप देखोगे वर्म लाइक है इसकी, सिलेंड्रिकल है। तो अगर वर्ड सिलेंड्रिकल आ गया तो कंफ्यूज मत होना, तो सिलेंड्रिकल बॉडी है और एक वर्म जैसी दिखती है। नेक्स्ट बात करेंगे बेटा एक्सक्रीशन की। ये एक्सक्रीशन कैसे करते हैं? हमने यहाँ पे प्रोबोसिस किया था। प्रोबोसिस के अंदर एक छोटी सी ग्लैंड होती है, इसे हम कहते हैं प्रोबोसिस ग्लैंड। क्या कहते हैं? प्रोबोसिस ग्लैंड। तो इसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या हुआ बेटा? Proboscis gland. So excretion takes place through proboscis gland. Circulation इसका ओपन टाइप है, हार्ट में भी प्रेजेंट, हार्ट प्रेजेंट होता है इसमें, दिल होता है इसके पास। डाइजेशन की अगर हम बात करें, digestion is also complete, complete alimentary canal है इसकी, एक माउथ होगा और दूसरा एनस होगा, right. And they are ciliary feeder. Ciliary feeder का मतलब क्या होता है? सबसे पहले कि जो इनका माउथ है, माउथ के एंट्री पे ऐसे सिलिया लगे हुए हैं। अगर मैं सामने से माउथ देखूंगी, ऐसे सिलिया लगे हुए हैं, तो जो भी फूड आएगा पहले सिलिया से पास करेगा, फिल्टर होगा, फिर ही आगे जाएगा। तो इसे हम कहते हैं ciliary feeder. These are cilia and this is the mouth. Microscopic food खाएगा, छोटा फूड खाएगा, बड़ा फिल्टर नहीं हो पाएगा, वो अंदर नहीं जा पाएगा। रेस्पिरेशन की अगर बात करें तो रेस्पिरेशन के लिए they have gill slits. Next reproduction की बात करते हैं, इनके भी सेक्सेस सेपरेट है, दे आर यूनिसेक्सुअल। जिनसे पानी में रहते हैं तो फर्टिलाइजेशन होगी एक्सटर्नल। डेवलपमेंट होता है इनमें इनडायरेक्ट, मतलब क्या होगा इनके पास? लार्वा।
क्या होगा इनके पास? लार्वा। लार्वा का नाम क्या है? Tornaria. What is the name of the larva? Tornaria larva, right. चलिए अब करते हैं इनकी एग्जाम्पल। दो ही एग्जाम्पल है बेटा, बलानोग्लॉसस एंड सैकोग्लॉसस। इन दोनों के ही कॉमन नेम है टंग वर्म, क्योंकि आगे से देखोगे तो ये टंग जैसा दिखता है, दिखता है ना, तो इसलिए इसको हम टंग वर्म कहते हैं। It's just like a tongue, जीभ की तरह है। चलिए एक अब बेटा हम करेंगे कुछ क्वेश्चन। पहला, in which of the following excretory organ is absent? Asterias, Pila, Balanoglossus, Apis. इनमें से कौन से फाइलम में एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं था बेटा? Echinodermata. तो Echinodermata में आती है स्टारफिश, एस्टीरियास, सो आंसर हुआ A. Next, sensory organs present in mollusc is और आर. इनमें से कौन से mollusca के सेंसरी ऑर्गन है? टेंटिकल्स भी थे, आंखें भी थी उसके पास, और केमिकल नेचर चेक करने के लिए पानी के ऑस्फेरिडियम भी थे। So all of these, the answer. Next, that's it. <laughs> So this was it about, uh, the three phylums, Mollusca, Hemichordata and Echinodermata. इसको अच्छे से पढ़िए, हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till then, bye bye.